आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो।
I will tell you Azhar Masood
ji.
I had उसका बाद में बताएँगे डिटेल में, लेकिन अजहर मसूद को जब मैं मिला कोट बलवाल जेल जम्मू में what a radical man he
ये थोड़ा कॉन्टेक्स्ट दीजिए सर, मतलब उनकी बैक स्टोरी क्या है?
you know Azhar Masood is अभी भी है, he is a chief of the Jaish-e-Mohammed. आपको शायद याद होगा आईसी
eight one four
eight eight one four flight थी जिसको काठमांडू से uh, यहाँ आना था दिल्ली, उसको हाईजैक किया गया और किस तरह से उसको कंधार, और पहले वो अमृतसर में लैंड की, अमृतसर में उसको जिस तरह से करना चाहिए था, रोकना चाहिए था, रनवे को ही ब्लॉक कर देना चाहिए था, लेकिन you know are systems, वो जो क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी थी उसने टाइम लिया, इतनी देर में वो यहाँ से, अदरवाइज वो जा ही नहीं सकता था अमृतसर से, अगर इमीडिएटली रनवे ही ब्लॉक कर क्या कर ले।
जी। श्योर।
तो उसको जब कंधार लिया गया तो यहाँ बहुत बवाल पूरे India में, जो लोग उस फ्लाइट में थे उनके रिश्तेदारों ने पूरे भारत में बहुत, ऑब्वियसली because उनके रिलेटिव्स वहाँ थे, तो बड़ा क्राइसिस है, government came under tremendous pressure. तो अल्टीमेटली पहले तो उन्होंने बहुत डिमांड्स की थी, देन इट वाज एग्रीड कि तीन चार लोगों को छोड़ा जाएगा, उसमें one of them was Azhar Masood, and Azhar Masood was lodged in high security prison Kot Balwal jail which is in Jammu. So उसके लिए स्पेशल प्लेन दिल्ली से आया, विच वाज, uh, um, उसमें uh, जो एक सीनियर दिल्ली के फंक्शनरी थे, he came, who was a chief of a intelligence agency, and uh, मेरी ड्यूटी लगाई गई कि अजहर मसूद को आपने सेफली वहाँ से लेकर इनको हैंड ओवर करना है। That was most painful because I knew इस आदमी को छोड़ने का मतलब है ये सैकड़ों नहीं हजारों को मारेगा। I kept pleading with the then police chief. I said, don't do this. He said, I am under orders. I can't help it. You have.
उन्हें उन्हें पहले इस इंसिडेंट से पहले पकड़ा कैसे गया था?
ऐसा आदमी तो पकड़ा नहीं जाता ना, ऐसा आदमी पकड़ा गया। It was a chance arrest by BSF, बहुत अच्छे, और कितने लोगों की कुर्बानी लग के ऐसे बंदे को पकड़ा गया।
बिकॉज़ वो इतना डेंजरस आदमी है, अभी भी है, और उसी ने पार्लियामेंट अटैक ऑर्केस्ट्रेट किया, जे एंड के असेंबली का अटैक आके, बहुत सारे, मैं कितने नाम लूँ, और सैकड़ों लोगों को मारा उसने।
उसे तुरंत मारा क्यों नहीं गया था? लॉजिक क्या था?
मार देना ही चाहिए, ऐसे आदमी को जिंदा पकड़ना तो सुइसाइड के बराबर है। और वही हुआ जो जिसका अंदेशा था, जो हम कह रहे थे कि इसको मत छोड़िए, और लेकिन अब उस वक्त government की मजबूरी थी। I think that was the, मैं कहूँगा दैट जो कंधार हाईजैकिंग का वक्त था वो कंट्री का लोएस्ट स्टेप था। It was moment of disgrace, embarrassment, embarrassment for the whole country.
Embarrassment?
And, uh, जिस तरह से उस, uh, क्राइसिस को फेस किया गया, uh, वो कंट्री के लिए बहुत शर्मनाक था।
आ, पर एक्चुअली मारा क्यों नहीं गया था? पॉलिटिकल प्रेशर की वजह से।
I don't know, left to me and security forces, ऐसे आदमी को जिंदा नहीं पकड़ना चाहिए।
क्वाइट ऑब्वियसली, मतलब आई थिंक आज पॉडकास्ट की वजह से लोग आप लोगों की साइकोलॉजी एकदम अच्छे से समझते हैं, पर लोग स्मार्ट हो चुके हैं, लोग ये भी समझते हैं कि जियोपॉलिटिकल एंगल्स होते हैं, जियोपॉलिटिकल प्रेशर्स होते हैं, जिनकी वजह से पॉलिटिशियंस पर प्रेशर आता है और फिर पॉलिटिशियंस आप जैसे वॉरियर्स पर प्रेशर डालते हैं। If it was left to you guys, हर किसी को पता है कि क्या होता, पर सारे डिसीजंस आप लोगों के हाथों में नहीं होते।
हम्म। नहीं होता।
Do you feel angry because of that?
Yes, it is, uh, मेरी जिंदगी का सबसे डिफिकल्ट काम था to carry him and take him to hand over him to in the technical airport to RAW chief that time.
उनके साथ बैठे थे गाड़ी में, क्या बात हुई?
यही कहा मैंने, this is going to be very costly decision.
गालियाँ दी आपने उनको?
Azhar Masood को तो क्या नहीं कहा।
<laughs>
ही सेड, मैं वो तस्वीर पढ़ता था, तो मैंने कहा इसको कि इसको मंकी कैप होती है ना, ताकि इसका मुँह ढक दिया जाए, बिकॉज बाहर मीडिया वेट कर रहा था। So when I came out in a gypsy और उसको मुँह ढका हुआ था, तो because I was under order कि इसका पत वो नहीं आना चाहिए। The media team followed me whole 10-15 kilometers till the technical airport. So, uh, he was resisting कि मेरा मुँह ढकना नहीं,
उसे मुँह दिखाना था
बहुत चाहता था वो। He didn't, uh, अपने आप को बहुत
चीज।
बड़ी चीज मतोब मानता था ना। आई सेड, मैंने उसको गाली दी, मैं तेरी ऐसी की तैसी। मैं I told my constables cover him up. So उसके हाथ बांधे, इधर मंकी कैप डाली और उसको गाड़ी में मुर्गे की तरह रखा।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।